Hello Libra, welcome back to my channel और आप देख रहे हैं Divine Tarot 44। आज के वीडियो में हम Libra यानी कि तुला राशि वालों के लिए अगस्त मंथ की रीडिंग करने वाले हैं कि अगस्त में Libra के फाइनेंस और उनकी लव लाइफ कैसी रहने वाली है। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ 23 सितंबर से 22 अक्टूबर के बीच में बैठती है तो आपकी राशि तुला है, और अगर आप चंद्र राशि के हिसाब से भी आपको तुला राशि मैच करती है तो आप ये रीडिंग देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये एक जनरल प्रेडिक्शन है, जितनी आपके साथ मैच करे उतनी रखिए, बाकी जाने दीजिए। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
Libra राशि, ये रीडिंग है आपके अगस्त मंथ में आपके फाइनेंस और आपकी लव लाइफ को लेके। तो सबसे पहले हम आपके फाइनेंस चेक करते हैं कि अगस्त में आपके मनी मैटर्स, आपके धन संबंधी मामले कैसे रहने वाले हैं। तो लिब्रन आपके कार्ड कहते हैं कि फर्स्ट वीक में आप किसी भी चीज़ के पीछे बहुत ज़्यादा भागते हुए नज़र आ रहे हैं। चाहे आप जॉब करते हैं तो आप सोच रहे हैं कि आपका प्रमोशन हो जाए, और अगर आप अपनी प्रेजेंट जॉब में खुश नहीं हैं तो आप ये सोच रहे हैं कि मेरे को कोई जल्दी से अच्छी नई जॉब मिल जाए जिसमें मुझे ज़्यादा फ़ायदा हो। और अधिकतर लोग तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर आप गैम्बलिंग करते हैं, अगर आप ट्रेडिंग करते हैं, या फिर आपने कोई इस तरह का रिस्क इन्वेस्टमेंट किया हुआ है, तो इस मंथ में काफ़ी बेताबी से वो इंतज़ार कर रहे हैं कि कुछ अच्छा पॉजिटिव रिजल्ट उनको मिले। या अगर आप करने की सोच रहे हैं इस वीक में तो बिल्कुल मत करिएगा, आपको लॉस भी हो सकता है। और अगर आप कोई बिग परचेस कर रहे हैं, जैसे आप कोई ज़मीन जायदाद की डील कर रहे हैं या किसी घर की डील कर रहे हैं, या आप कोई बहुत ऐसा एक्सपेंसिव आइटम ख़रीदने जा रहे हैं, तो बिना सोच विचारे इस मंथ में बिल्कुल मत करिएगा। लेकिन अगर आपने अपने काम को लेके, अपने बिजनेस को लेके पास्ट में मेहनत की हुई थी और तब आप किसी रिज़ल्ट की उम्मीद कर रहे थे, तो 100% आपके पास सेकंड वीक में एक गुड न्यूज़ आने वाली है। आपके पैसों को लेके, आपके पेंटिकल्स को लेके आप अबंडेंस की तरफ जा रहे हैं। थर्ड वीक में फिर से मुझे एनर्जी आपकी थोड़ी सी वीक लग रही है। आ, कुछ लोग मुझे ऐसा लगता है कि एक जॉब में अगर उनको फ़ायदा नहीं है, काम में फ़ायदा नहीं है, तो वो चेंज भी कर सकते हैं। और अगर चेंज नहीं भी कर रहे हैं, क्योंकि इतनी जल्दी चीज़ें एकदम से चेंज नहीं होती हैं, आ, फिर भी मुझे थर्ड वीक की आपकी एनर्जी ऐसी लग रही है कि फाइनेंशियली आप सफ़र कर रहे हैं, जबकि ऐसा होना नहीं चाहिए। सेकंड वीक में आपको एक पॉजिटिव न्यूज़ तो मिला ही है। फोर्थ वीक में अगेन आपकी एनर्जी एनर्जी बहुत हाई है। The empress का कार्ड है आपका, मेजर अरकाना का कार्ड है, तो 100% आपको लिब्रन कोई गुड न्यूज़ मिल सकती है। आपके फाइनेंस बेटर हो सकते हैं क्योंकि आपकी बॉटम ऑफ the deck भी एज ऑफ सॉर्ट्स का कार्ड आया है। आपके लिए आ, कुछ चीज़ें बहुत बेहतर होती हुई नज़र आ रही हैं, जो आपके फाइनेंस से जुड़ी हुई हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ चीज़ें आपको इस मंथ में अचानक से ही फ़ायदा देने वाली हैं। कुछ आपने मेहनत ज़रूर करी है इन पे, तो इस मंथ में आपके फाइनेंस जो हैं मुझे बेहतर होते हुए नज़र आ रहे हैं। अगर कुछ लोग ट्रबल में थे तो टेंशन मत लीजिए, आगे सब कुछ आपके साथ बहुत अच्छा होगा। तो लिब्रन देखते हैं कि इस मंथ में आपकी लव एनर्जी क्या कहती है। स्टार्टिंग में ही आपका टू ऑफ कप का कार्ड आया है, तो हंड्रेड परसेंट आप बहुत ही अच्छा टाइम स्पेंड करने वाले हैं अपने लव वंस के साथ में। टू ऑफ कप का कार्ड है, एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग, एक बहुत ही मेड फॉर ईच अदर वाली जोड़ी, आपस में बहुत ज़्यादा प्यार होना, स्टेबिलिटी, ऑनेस्टी एक रिलेशनशिप में हर कोई यही चाहता है। तो आप किसी ऐसे रिलेशनशिप में या तो हैं तो आगे बढ़ रहे हैं, और अगर नहीं है तो कोई ऐसा ही व्यक्ति आपकी लाइफ में आने वाला है, क्योंकि एज ऑफ वैंड्स की एनर्जी है। आप किसी को अट्रैक्ट कर सकते हैं या कोई आपकी तरफ आ रहा है। मुझे इस मंथ में मालूम नहीं क्यों लगता है लिब्रन कि आप कुछ सोच विचार में हैं, आपके साथ बहुत सारे आपके सामने बहुत सारे या तो ऑप्शन हैं किसी रिलेशनशिप को लेकर, या आप फिर अपने रिलेशनशिप के अलावा और बहुत सारी चीज़ों में इस मंथ में मुझे उलझे हुए नज़र आ रहे हैं। कुछ तो है आ, सोच की कुछ ज़्यादा सोचिए मत, क्योंकि फोर ऑफ पेंटिकल का कार्ड है, आप कुछ चीज़ों को होल्ड करके बैठे हुए हैं, कुछ चीज़ें आपके दिल दिमाग में जो घर कर गई हैं। थोड़ा सा आप सब कुछ अच्छा होते हुए, बेहतर होते हुए भी आप थोड़े से कटते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। नाइट ऑफ सॉर्ट का कार्ड है, कुछ चीज़ें आपके दिमाग में बहुत तेज़ी से घटित हो रही हैं, आप सोच बहुत रहे हैं इस मंथ में, लेकिन जो भी हो रहा है वो अच्छा हो रहा है। कोई भी कार्ड ये नहीं बताता है कि आपको इस मंथ में लव रिलेशन में प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम कुछ नहीं है, लेकिन फिर भी आप अपने काम के अलावा या तो बहुत सारी चीज़ों पे फोकस कर रहे हैं, या फिर आपके पास लव रिलेशनशिप में कुछ ऑप्शन है। आपको आगे बढ़ना चाहिए, एक अच्छी एनर्जी के साथ आगे बढ़ना चाहिए। अगर आपके पास्ट में कुछ हुआ है तो उसको होल्ड करके मत बैठिए, क्योंकि आपके कार्ड बहुत अच्छे आए हैं। टू ऑफ कप का कार्ड कहता है कि स्टेबिलिटी, एक hundred percent made made make for each other वाला कार्ड है, एक ऐसा रोमांस जिसमें लॉयल्टी हो, अगर कोई ऐसा इंसान आपकी लाइफ में है तो उसको जाने मत दीजिए और अगर आ रहा है तो उसका वेलकम कीजिए। तो ये रीडिंग थी लिब्रन आपके फाइनेंस और आपकी लव लाइफ को लेके। आई होप आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care, thank you so much.